हेलो एवरीवन, Competitive Exam में आपका एक बार फिर स्वागत है। आज हम JOA 817 के ज्वाइनिंग के बारे में यहाँ बात करेंगे और एक डिपार्टमेंट के द्वारा जो है ज्वाइनिंग दे दी गई है। जैसा कि आप देख पा रहे हैं कि 7 सितंबर को ये लेटर इशू हो चुका है। कौन सा ये डिपार्टमेंट रहने वाला है तो आप देख सकते हैं कि ये जो है आपके पास youth and sports department Himachal Pradesh का है। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि ऑफिस ऑर्डर यहाँ जारी हो चुके हैं। यहाँ पर लिखा गया है कि on the recommendation of chief administrative officer Himachal राज्य के चयन आयोग, यहाँ लेटर नंबर दिया गया है। तो following candidate are hereby offer to appointment for the post of junior office assistant IT purely on contract basis. तो आपकी यहाँ पे सैलरी भी मेंशन की गई है कि बारह हज़ार तीन सौ साठ रुपये जो है आपको कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पर यह सैलरी दी जाएगी। बारह हज़ार तीन सौ साठ रुपये ये सैलरी आपकी रहने वाली है, तो ये आप दे सकते हैं। और उसके अलावा यहाँ इन्होंने कहा है कि आपका जो ज्वाइनिंग टाइम है वो 9 सितंबर से लेकर के आप 30 सितंबर तक जो है ज्वाइनिंग कर सकते हो। तो यहाँ पर जो है आप देख सकते हैं कि नेम ऑफ जो है एड्रेस एंड कैंडिडेट का नाम दिया गया है, साथ ही प्लेस ऑफ पोस्टिंग भी दे दी गई है। तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पर जो है मिस प्रीति शर्मा जो कि आपके पास सोलन तहसील से हैं, इनकी joining directorate of youth services and sports HP Shimla में होगी। और दूसरे आप देख सकते हैं कि श्री मनीष कुमार, इनकी जो ज्वाइनिंग होगी, इनकी भी ज्वाइनिंग शिमला में ही होगी, ये ऊना ज़िले से हैं। तो इस प्रकार आप देख सकते हैं इन जो है सात कैंडिडेट, आठ कैंडिडेट को जो है ज्वाइनिंग दे दी गई है। इन सभी की जो ज्वाइनिंग जो है यहाँ पर बताई गई है, किसी की नाहन, किसी की धर्मशाला और किसी की शिमला, और मैक्सिमम की जो है शिमला में ही, और किसी की चंबा में भी यहाँ पर ज्वाइनिंग हो रही है। तो ये मैं जो है JOIT के जो फर्स्ट डिपार्टमेंट है जिसने जो है अपनी ज्वाइनिंग दे दी है, दे दी है। तो आप देख सकते हैं कि 9 सितंबर से लेकर के 30 सितंबर तक ये कैंडिडेट जो है ज्वाइन कर सकते हैं। तो इन्हें जो है 2 साल कॉन्ट्रैक्ट में रहना पड़ेगा। तो आपको पता है कि कॉन्ट्रैक्ट पीरियड से अब रेगुलर होने के लिए आप मार्च में ही रेगुलर हो पाओगे। तो लगभग आपको जो है ढाई साल के आसपास ही अब रेगुलर होंगे। जो, जो आजकल जो है गवर्नमेंट के द्वारा जो नोटिफिकेशन निकाली गई है, तो ये जो है JOIT 817 के उसमें ज्वाइनिंग आ चुकी है। और अदर डिपार्टमेंट्स की भी अब धीरे-धीरे जो आपके छोटे डिपार्टमेंट है वहाँ से आपको ज्वाइनिंग ऑर्डर देखने को मिल जाएंगे। जैसे कि बड़े डिपार्टमेंट्स है स्टेट इलेक्ट्रिसिटी बोर्ड और एजुकेशन, वहाँ पर आपको समय लग सकता है। तो ये जो है आज आपके लिए मैं वीडियो लेकर आ गया था। आज की ये वीडियो आपको किस प्रकार की लगी, आज की वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो आप इस वीडियो को लाइक कर सकते हो, शेयर कर सकते हो। देन इसी प्रकार की फ्यूचर अपडेट के लिए आप हमारे चैनल Competitive Exam के साथ जुड़ सकते हो। धन्यवाद।